dot Augilla click to Apollo 9 अवearthi परिवार्वार्वार्यापसवार चलण सांविẫn परिष़å के वारे में जाना उस के आर्थ के बारे में जाना और विशेषद ना आज हम करेंगे सामुइक परीचर्चा के जो किसी विशेख सज्ज्ज है लिशेख साजित्य 하는데 हम जिस चीज का ईजन आज करते हैं वह सामुइक परीचर्चा होती है तौिकर सांहु इपरीचर्चा के अंदर हम जो टौपिक लेते हैं वो हम हमारे संसारों के शिख्षक के अलावा हम बहारेद मतलम से उस विशय का उंढ़र ग्यांटा है करते हैं तो हम जब उस विश्य कर रहे हैं तो हमें यह हो ना चाहिए कि आखिर हम जो डॉपिक लेते हैं जो परीचार करते हैं वह किनकी दाधारों पर कर सकते हैं या कितने हमें विभाजन कर सकते हैं तो उसी टापिक के बारे में आज हम चर्चा करेंगे कि सांगोई परी चर्चा आखिर कितने प्रकार की हो सकती है हम कितने तरीके से उन्हें आयुजित कर सकते हैं साथ में जो हम उसे क्रियानवित करते हैं उसके चरन के बारे में अध्रन करेंगे किई चरन कोते हैं कि चरन के मांधण hey करते हैं कि हमें किनकी चरणों के आधार पर हमें कार्य करना है तो आज हम उन सभी के बारे में अध्यर करें के सरप्रतम हम देखेंगे कि सामुई परिचर्चा के कितने प्रेकार होते हैं यानि कि ग्रूप Riskshan के टाइपस वह कितने के प्रेकार्जी होती है तो तो सवर्द्रतम हम दो सामुई परिचर्चा के प्रेकार्च तो सबसे पहला फ्रेकार है साल्म साल्म जनी सामुई परिचर्चा परिचर्चा साभुजिनिक परिचर्चा करते हैं वह हमारे समाज यह सभी के लिए सभी को धान में रखते हुए हम जो सब के लिए ही तोता है सभी जंदा के लिए समाज के लिए देश के लिए जो भी तोता है हम उन्हीं विश्याओं का इसमी चैन करते हैं साथ जनी जो सभी के लिए इतकारी होता है और हम वादमाद के लुप में उनका आयोजन करते हैं जो साहग जनी के इस्तर पर दिया हूए टॉपिक होते हैं अब इस तोपिक हूं देखें कि इसे कौन-कौन से टॉपिक आते हैं जो हमारे साहगा जनी के अंदर हम किसी खाद्य समश्या के उपर बात कर सकते हैं हाने समस्षा या हम अभर्यावरण संपन्दी यह लिए हमस्था सकते हैं हमारे जो प्रदूशन आज प्रियावरण में किस सरे से प्रियावरण को कर सकते हैं उसके लिए आधे क्या का दिया यहां रहें कोई बेरोजगारी समश्या यानि कि यह टॉपिक ऐसे होते हैं जो हमारे सामजनिक होते हैं जिसकी आपशक्ता सबी के लिए होते हैं आएसे टॉपिकों पर हम इस सामुई परिचाचाना अयूजन करते हैं इससे क्या होता है कि ये जो समश्या है हमारे सामने आती हैं इन समश्याओं करके हम इस समश्या को दूर कर सकते हैं और इन समश्याओं पर हम चल्चा करके आगे आने वाले हमारे भुष्य में इनसे समधित जो जो समश्याओं हमारे सामने आने वाली होती हैं उनसे समश्याओं के बारे में भी हम अवगत करते हैं यह हम लोग कह सकते हैं कि भविश्य में आने वाले समश्या से उतपन से वाले समश्याओं लुनुल कअन tort team 24 वर निदान करते हैं कुछ किसी इंटरेट से समधित यह सभी समय है हमारे सान्व जनिक परिचर्चा जिसमें हम सभी के लिबारे में सभी जन्ता को देखते हुए जिलें विश्याओं पर हम चर्चा करते हैं वह हमारी सार्व सेक्षिक परिचर्चा या वाद्रिवाद सेक्षिक परिचर्चा है जो पाठिक्रम से संबंधित होता है कweet सब्राइब देख सकते हैं कि ऑंपरा केंट्भ होता है वह और होते हैं ज्ञाहत्र यहां कि हम इंदर सब्सक्रां सिक्षा से समस्बंदिक हैं कि हमारे सिक्षार्थी को किस चीज की आशर्भता है उस बात पर उस उस टॉपिक पर हम दर परीशवचह करते हैं और अगर ऑन करें चात्र से कार हारे तो हमारा पर्रफ यानि कि आखेर सिक्षार्थी को किस प्राटि क्रम चाहिए कि वह भविश्य में अपनी जो प्योग में उस पार्ठी क्रम को ले सके इसलिए हम यहाँ से संबन्दित करते हैं साथ में इसका जो केंद्र होता है कि केंद्र है वो हमारे छात्र होते हैं यह जो जात्रों के सक्षालिय। के लिए जो जरूरी होता है हम उससें करते हैं तो यह हमारी संवंद्री परिचर्चा के अंतरने आता है जाए किसी विद्ध्यल्या नियुथ हुम किसी भी संवस्का से सुाहिस करते हैं और वो हमारी सेक्षिकалиचा के अंतरगत आता है यहां यह भी दें सकते हैं कि विक्ध्या लेना मेंनेश होता है किस तरीके से चुर्ठ ऒर Worlds ऐबाEE ए शिक्षार्थि के लिए किस तरीके से उन नियतों को फोलो करना से यह सब है कि स्ट्शार्थि तीनोग वक्ष होते हैं जानकों किस तरीके से किस तवर बनाना होता है विख्षित करना होता है इस सभी चीजों का अध्यत हम इस सैक्षिक परिचर्चा के अंदर करते हैं हम यह बारते हैं यह चीज हम जानते हैं कि जब विद्याले में सिक्षार्थी प्रवेश देते हैं तो वो उस तरीके से होता है जिस तरीके से कुमार अपने लिए एक घड़े का जब कच्ची मट्टी के लिए वो गड़ा बनाता है वो उसको स्वेरू प्रेदान करता है तो जो हमारी सिक्षान संबनित यानि कौन हमारा विध्याल है तो उस समय उसे सिच्षार्थी की जो मनोदशा होती है आकार होता है वो भी उस कज्ची मट्टी की समान होता है उसे जो आकार प्रदाल करते हैं वो कौन करते हैं सिक्षर करते हैं किसके मार्ध्यम से करते हैं पा सब्सक्राइब कर सकते हैं इन सभी बातों के बारे में इन सभी समश्यों की हम इसके परिचर्चा करती है तो पहला विदू था हमारा सामशनिक सब्सक्राइब के हमारा सब्सक्राइब को बार हम प्र०र में नहीं क्यों अन्यावatorium वल्क्राइब करते यहां हम अनावशकम क्यों यहां तोपिक पर हमारा समय बर्वाद करते हैं यह विभंग जहाएं करना है तो ऐसे टॉपिक पर करें जो टॉपिक हमारे लिए उपयोगी हो यानि कि विशे का चयन विशे का चयन किसके आधार था उपयोग के आधार पर उपयोग के आधार पर तो अध्र हमारा ऐसो टॉपिक होना चाहिए कि जो हमारे काम आएते की यां कि यह विशे की किसी बिल्ड़ड़ू पर लेकर परिचर्चा करकर वहस की स्थिती उपर हो जाती है यह हम कहे कि एक तरिके से बहुत बाद विवाद हो हो सके जो उपयोग के लायब हो हमें उस विशय वस्तू का उस विशय टॉपिक का हमें चाहिए बादवार के ही हमें कहले कि अतरकेवल ऐसे विशयों का हमें चाहिए या आउजन करने चाहिए कि जो अलग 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 वक्षों पर अपना मैठिट के दे सके अपने अपने एक ही व्यक्ति उसमें परिवर्तर नहीं ला सकते हैं जो अड़तक पर के जो फार करेंगे तभी उसमें परिवर्थन के अच्छत होती है तो परिवर्थन अलब हमें करना है तो हमें ऐसे वीषयर बश्तु का चैयर करना चाहिए जिसमें अपने विचार अलग़ रखें और अल्थ polar तो उसके लिए लेका वाग विवाद का विशर 8 टॉपिक ऐसा होना चाहिए जिससे वाग विवाद हो सके कि यह स्का फ़र्ड पॉGold की बात करें तो वाग विवाद के लिए आयोजित योजना वाद विवाद के लिए आयोजन जो हम उसका आयोजन करते हैं किस तरीके से हमें उसका आयोजन कर रहा है या हम इसमें यह लिख सकते हैं अपेक्षित आयोजन अर्क अठर हम देखते हैं कि जब हम कोई कारियों करते हैं किस तरीके से हमें उसे कारी को करना है कौन सी आप यहांबद नगनी हैं तो खुलिए का आतार है कि कि जब हम योस्ता बनाते हैं तो हम योस्ता बनाने के लिए हम परिचर्चा के उद्देश हैं उसमें भाग लेने वाले छाट्रों हैं कि क्या उद्देश है उसका छात्रों की संध्या साथ में छात्रों के बैठने की विवस्ता बैठने की विवस्ता अध्यक्ष का चयन यह सब और साथ में हम जो प्रिया जोस्ती रूपने का बराते हैं कि किस तरीके से किस चर्णों के मार्द्यम से हमें उसे सुचारू रूप से संचालिफ करता है इन समय चीज होगा हम यहां पर पहले से प्रिप्रानी बनाते हैं उसम कि हम अपएक्षा करें अगर इस योजना में कही ना कही कोई गर्वर्ण होती है तो मैं इस चीज को मानते हैं कि जो हम प्रिचर्चा करने वाले होते हैं जिस सामही ग्रुप डिसकृशन करते हैं वह वीफल हो जाता है तो अगर हमें इसे सही रूप में संचालिफ करें तो आनते जो हमें निसकश हमारे सामने निकल कर आगा पृतिफल हमारे सामने निकल कर आएगा और यह प्रढव का अगर पहले हम क्या करते हैं हम जो उद्देशे लेकर चारते हैं पहले हम उद्देशे को निर्धालिक करते हैं हम चात्रों की संध्या जो भूप में डिवाइड करते हैं उसका हम डिवाइड करना करते हैं साथ में उचे ग्रूम से जो सभू हम बनाते हैं उनको बैठने की व्यवस चुनना चएए अद्यक्ष जिसकर हम निर्वाईक्ष करते हैं वह अद्यक्ष ऐसा होना चाहिए जिसने पहले भी इस तरीके की परिचर्चा का आयूजन किया हो, यानिकि अलूब हो रहा हो चाहिए और योज़ना बना के बाद में हम इसका आयुजित करते हैं जिससे कि हम जो परिचर्चा करते हैं वो परिचर्चा हमारे ये हमारी एक सफल परिचर्चा बन सके तो ये हमारे इसके तीन परिचर्चा थे सारुजरिक परिचर्चा सैक्षित परिचर्चा वाधिवाद का विश आयोजाय अपेक्षित आयोजन करना या बाद county एक्षित आयोजन करना यह विम्हा कह सकते हैं परीचर्चा या कि हमें इसके परीचर्चा करनी हुए कि इन सभी चीजों का हम अध्यान कर सकते हैं अब हम आगे जो हमारा टॉपिक है तो है तो किस तरह के से करते हैं । करते हैं, और कि किस तरह के से हम यह चुदू करते हैं, तो ऑसका जो छल्ल होते हैं, प्रतम चल्ला हुअ कि जो आनुदेशक के लिए कहते हैं कि अनुदेशक का कारिया बहुत महैत्वूर्ड होता है क्योंकि जैसे जैसे बाध मिवाद की जो संपूर्ड व्यवस्ता करने होती है वह कौन करता है अनुदेशक कि इस सब्सक्राइब बैठने की व्यवस्ता या उसके प्रक्रन या हम कहने कि जो सभू की सदश्य है और इसके अधरी तरह बात दुगार करनेगा उन्हें अनुदेशक को क्या होना चाहिए पहले से थोड़ा सा पूर्व अभ्यास होगा तभी वह एक सही अनुदेशक कहलाएगा यहां पर हम क्या करते हैं अनुदेशक क्रक्रन का चैयन करेंगे चात्रों की बैठने की रिवस्ता ग्रोप बनाना अध्यक्ष का चैयन यह सभी रूप रेखा हम अनुदेशक के मार्धिन से करते हैं इसमें सबसे महत्कूल होता है यह अनुदेशक का कार्य होता है कि किस तरह के से वह बैठ़क का एजन करते हैं सांवी इंसे अंुदेशक परना चाहिए तो तो ऐसा अनुदेशक हमें चुनना चाहिए। जिससे कि इस चीज की knowledge हो। इस करें की सामय परिचर्चाओं का आयुजन क्या हो। जिससे क्या होता है। जो हम अध्यक्ष की अनुदेशक का थामें अध्यक्षा करा चुननेगा। तो अध्यक्ष अगर हम सही चुड़ेंगे तो हमारा कार्य सही दिशा में जाएगा यह पूरी एक तरीके से इस पर विद्भर होती है कि जैसा अनुदेशक होगा कि जैसा हमें जिसको होता है जिसके मादिब से सुचना ना ना होता है मैं सब्सक्राइब करना ना हमें कि तो प्रेक्राइब करना होता है संपूर कार्यकी रूप रेखा तैयार करना यह अनुदेशक का कार्या आता है अनुदेशक के बाद में हमारा अध्याक्ष्ट यानि कि लीडर अध्यक्ष के बारे में जतर है कि अध्यक्ष की वी महत्यक्वी होती है जो अध्यक्ष होता है वह वाद विवाद की समय अधिक महत्कुन होता है क्योंकि कुछ जो हमारे सदेश्च का वाद विवाद का हम संचालन करते हैं उसे संचालन के बीच बीच में उन्हें क्या करना पड़ता है अंतेग लिया करवादी पड़ती है हमकें देगा आपस में तो ग्रुफ चाहते है डूसर ग्रुप क्या बोलना चाहता है इस तरीके से हो ग्रालाइशन करते हैं अंतेग्रिया करते हैं उन्हें समझाना की पड़ता है वीच बीच पे तो कहते कि अगर अधियक्ष के कहते subset अगर अध्यक्ष की अपार अनुपर भी होगा तो वह जिस तरह के से जो अंत्य के लिए करात है जो समझाने में करते है वो प्रेक रेक्रिया क보नी nam करते है वह समझान नहीं लहीं सकें जो सभऑने में बाती है वह numbeрач टॉपिक के बारी विशेवस्तुत के बारे में खुद अगर अलभवी होंगे तो वह हमेज उस तरीक से समझा भी नहीं पाएंगे और जो वह अंतक्रिया उन ग्रूपों में आपस में रखना चाहते हैं वह अंतक्रिया भी वह नहीं रख पाएंगे तो सेकेंड अग्या हमाना अध्यक्ष्ष् करते हैं तो समझ परिचर्चा के अंदर हम क्या करते हैं कि छोटे-छोटे हम संभू बनाते हैं आप देखते हैं संभू के अंदर जो सदश्यों की संख्या होती है वह कितनी होती है चार से दस यह हम्याबर सदश्यों की संख्या रखते हैं सदश्यों की संख्या सदश्यों चार से दस का बनाएं अब सदश्य को अपने उस विशय वस्थु के बारे में अपने विचारों को प्रकट करते हैं तो इस चीज़ का हमें अच्छी दिखान में रगना चाहिए कि जो परीचर्चा कर रहे हैं इस सदश्य है। वो परिचर्चा वो अपने विश्य वस्तु के आधार बने विश्य वस्तु अपनी जो समश्य है उसी से रिलेटेड वो अपनी विचारों को प्रकट करें प्रते ग्रूप की responsibility होती है कि हम जो अपने विचार जो परीचर्चा कर रहे हैं और हमारे किसका होना चाहिए हमारे विशे से संब्ल दित होना चाहिए कि हम अमारी समश्या से रिलेटेड कि हम उस बारे में बोल सकें तो यह हमारे समू के सदश्यों की जिम्मेदाने होती है साथ में कहते हैं कि ग्रूप में ऐसे भावना होनी चाहिए जिससे कि वो ग्रूप को एक सब्सक्राइब और ले जा सकें जबतर हमारे अंदर प्रेटेग सब्सक्राइब सदश्य के अंदर एक सामुए भावना नहीं होगी तो क्या यह सामुद परिचर्चा सपन हो पाएगी नहीं हो पाएगी साथ में यह भी ध्यान में रखना होता है कि जिसी चीद में नॉलमय। है जो हमारा विषयवस्थु रखना है उसके बारे में हमारे अंब और हमें उसके बारे में सांप्रेशन भी करना है लाज पर आता है वहाना श्रोतागर्ण के लिए कौन होता है श्रोतागर्ण सुन्ने वाले यहीं कहते हैं कि जो श्रोतागर्ण होते हैं वह जाहां अध्यक्ष हमारे साफिक की हमारे सामने प्रश्कूर्द करते हैं देंकि श्रोधागर हमाई सारी डेखते हैं उसके बाद में श्रोधागर अपने विजारों को रखते हैं कि यह जो हमने सामोई परिचर्चा रखी है उस समुष हमारी का हता कर सब्सक्राइब अन्तमी श्रोदागर क्या करते हैं प्रशन पूछते हैं उस टॉपिक से रिलेटेड जिन टॉपिक के बारे में सामोई यानि की सम्हों ने अपने डिविट किया है उससे सम्होदी श्रोदागर अपने प्रशनों को पूछ कर अपनी जो विचारों के सामने आते हैं उन विच तो यह जो जो होते हैं उनकों भी तरगे से एक्सपेंग करते हैं तो यह हमरा अस्ता टॉपिक था सामई परिचर्चा के प्रकार में चरन प्रेकार में ने बताया हमें आपको साजय करिचर्चा शायपषुक परिचर्चा और करी चबुगार चरंपर ह स्नुद्चम सभृतागर। अचया चल्ण में और क्रिचर्चू के स Physics हमें आज बोड़ी कर दो लोगे कर दो बोगेज जय कर दिंदे रहा जायों कर दोगे लोगे कर दो खुब बोगे के पिक दो ऑने वाली किर old नहीं हो फोगे के अज़ा कर दो फ्रेम कर दोगे कि और दोल्स पूलाई जसे आज़ा है